आजकल आप गूगल या यूट्यूब यानी इंटरनेट पर सब ढूंढ सकते हैं, लेकिन माँ कह रही हो तब आप इंटरनेट पर नहीं ढूंढ सकते। ध्यान से बात को सुनना ही पड़ेगा। परेशानी कई तरह की होती है लाइफ में, बस बात हो रही है बस सुनने की, अच्छे से सुनने के लिए लिसनिंग अप्रोच की ज़रूरत पड़ती है। पहला होता है क्रिटिकल लिसनिंग, जब बातचीत में फैक्ट्स को एनालाइज कर रहे होते हैं। आप किसी से बात कर रहे होते हैं तो उस दूसरे की बातों में आप फैक्ट ढूंढ रहे होते हैं, सही। दूसरा होता है इम्पैथेटिकल लिसनिंग, इसमें आप दूसरों की फीलिंग एक्सप्रेस करने में मदद करने के लिए सुन रहे होते हैं। कोई आपका फ्रेंड है और आपको वो अपना कोई प्रॉब्लम, अपनी कोई दुख, समस्या आपको बता रहा है, तो आप उसको सुनते हैं और उसकी फीलिंग्स को सुन करके एक्सप्रेशन देते हैं अपने। तीसरा होता है रिडक्टिव लिसनिंग, इसमें जल्दी सुनकर कमांड पर जल्दी शब्द पकड़कर काम करना होता है। अधिकतर ये लिसनिंग ऑफिस, हॉस्पिटल और जॉब में होता है, जिसमें आपको एकदम से सुन करके बात को पकड़ करके और जल्दी उसका रिप्लाई करना होता है या काम करना पड़ता है। चौथा होता है एक्सपेंसिव लिसनिंग, अपने किसी फ्रेंड्स किसी खास परेशानी में, बड़ी मुश्किल में यह फैक्ट पे सुनना और जानना होता है, लेकिन इसमें इमोशंस नहीं होते। इसमें भी आप फैक्ट को ढूंढते हैं लेकिन इसमें इमोशंस नहीं होते हैं। इसमें आपको फैक्ट ढूंढना है और उसका सॉल्यूशन करना है। पांचवा होता है पैसिव लिसनिंग, इसमें रिएक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आपके पिताजी आपको अपनी अचीवमेंट बता रहे हैं आपके motivation के लिए, आपके फ्यूचर के लिए, आपके भविष्य के लिए, तो सिर्फ सुनना है, रिएक्शन की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। छठवां होता है एक्टिव लिसनिंग, आप सवाल पूछते हैं तब सामने वाले के शब्दों पर रिएक्ट करते हैं। किसी ने आपने सवाल पूछा तो सामने वाले ने, ये सामने वाले ने आपसे सवाल पूछा तो अपने शब्दों को सुन करके सिर्फ रिएक्ट करना है, बोलना कुछ नहीं होता। ये होता है एक्टिव लिसनिंग। कुछ लोग बात करते समय सही शब्दों को ही चुनने में समय नहीं लगाते, बल्कि वह यह जज करने में भी लगा देते हैं कि कोई उनको जज करेगा। सही बात है, आपका लुक्स तरीका देखा जाएगा, लेकिन हर समय और कोई इंसान बनने का दिखावा नहीं कर सकते। ऐसा करने से आप कभी ना कभी थक जाओगे। सबसे बेहतर है आप अपने जीवन को एक्सेप्ट कर लें। आप हर किसी को खुश नहीं कर सकते। कॉन्फिडेंस बढ़ेगा तो ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। कॉन्फिडेंस कैसा आएगा?
अपने खुद की बुराई करने की सोच को चैलेंज कीजिए। कोई आपको बदसूरत, बददिमाग, मूर्ख या पागल कहे तो आपको बुरा लगेगा हंड्रेड परसेंट। बस इसी सोच को, इसी बात को अपनी सोच मत बनाइए। दिन भर खुद को ऐसे शब्दों से न दोहराइए मन में। अपने दिमाग को डांटिए, ऐसा सोचने से रोकिए। कोई नई स्किल्स, पेंटिंग, राइटिंग जैसी कई स्किल्स सीखने से आप न खुद बोर हो सकते हैं, बल्कि ये सोशल बनने में भी आपको हेल्प करता है। वो आपको बोरिंग या स्टूपिड समझते हैं, आप खुद को डेवलप कर सकते हैं। जैसे आपको लगा कोई बहुत कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंस से बोलता है या मिलता है, फिर आपने पता कर दिया वह एक लॉयर है। आपने स्किल्स लगाई और पता चला इसलिए वो कॉन्फिडेंट है। कोई घंटों आपके बारे में नहीं सोचता। हर बात अपने ऊपर लेना छोड़ दो। हर समय आपके लिए या आपकी ही बात नहीं करता कोई, ये समझना बंद कर दो। आप कहीं गए, स्कूल, कॉलेज, पार्टी में गए, आपने कुछ वहाँ बेवकूफ़ी भरा बोल दिया, कुछ आप पर हंस सकते हैं, लेकिन वह घंटों या पूरा दिन आपके बारे में नहीं सोचेंगे, न बात करेंगे। इसलिए खुद पर इतना नेगेटिव डीप थिंकिंग बंद कर दो। खुद पर ज़्यादा ध्यान देने से नेगेटिविटी आती है, बहुत ज़्यादा ध्यान देने पे। दूसरे ने क्या कहा, क्या सोचा, बस यही ख्याल सोचते सोचते और बातचीत के दौरान आप बोलते चले गए, बोलते चले गए, दूसरे बोर हो जाएँगे। फिर कभी आप दूसरे का मूड ख़राब करने का उपाय सोचने लगते हैं ताकि आपको अच्छा लगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से लोग आपसे कन्नी काटने लगेंगे। कभी-कभी नज़रअंदाज भी कर लेना चाहिए। छोटी-छोटी गलतियों पर ध्यान नहीं देना चाहिए, ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए दूसरे के मन को। कभी-कभी नज़रअंदाज, अगर छोटी-मोटी बात किसी ने अगर आपको कह दी है तो आपको नज़रअंदाज कर लेना चाहिए। दूसरे की छोटी-छोटी गलतियों पर ध्यान नहीं देना चाहिए, अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है तो। दूसरे को ठेस मत नहीं पहुंचाना चाहिए। झूठ नहीं बोलना चाहिए। जैसे किसी को सिर्फ नीचा दिखाने के लिए एक से बढ़कर एक झूठ बोल दिए जाते हैं, जिनका हकीकत की दुनिया से कोई वाकया नहीं होता है, लेकिन झूठ बोल देते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। दूसरों का मन बदलने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है तो, कोई गलत नहीं है तो दूसरे का मन मत बदलिए। आपका मन है, उसका भी मन है।
दूसरे की तारीफ़ कीजिए और सही समय पर, यानी जब परफॉर्मेंस हो रही हो तब, और ख़ुद को अच्छा दिखाने के लिए तारीफ़ मत कीजिए। सही समय सही समय पर तारीफ़ कीजिए। दूसरे को ये मत कहिए आप दयालु हो, विनम्र हो, सच्चे हो, ये तारीफ़ नहीं है, ऐसी तारीफ़ नहीं। दूसरा किस चीज़ में अच्छा है उस चीज़ की तारीफ़ कीजिए, उसकी परफॉर्मेंस की तारीफ़ कीजिए, उसी समय कीजिए। और जब आपकी तारीफ़ हो तो शांति में मत चले जाइए, सामने वाले के साथ बातचीत को आगे बढ़ाइए, थैंक्स कह के आगे बढ़ाइए, मुस्कुरा के बात को आगे बढ़ाइए। लेकिन अगर आप अपने आप में हंसते रह गए, शांति में चले गए, तो ये भी एक तरीके से अच्छा व्यवहार नहीं माना जाता है। पहले माफ़ी मांगने वाले बनिए, सब चीज़ ज़्यादा पर्सनली न बनिए, छोटी मोटी इंसल्ट को इग्नोर कीजिए और पहले माफ़ी मांगिए। सामने वाले को या आपको सुनने में दिक्कत आती है, यह सामान्य बात है और इसका कारण क्या है, इसलिए पहचानिए खुद को और सामने वाले को लेफ्ट या राइट किस कान से सुनना ज़्यादा अच्छा लगता है और आपको भी समझ भी फिर वैसा ही आता है। ये चीज़ पता होनी चाहिए अपने बारे में। कई बार रॉन्ग कनेक्शन हो जाता है, अक्सर ये फ़र्क पड़ता है, किसी का लेफ़्ट कान से सुनने का ज़्यादा अच्छा लगता है, किसी को राइट साइड से सुनने में ज़्यादा अच्छा लगता है, या आपको कभी राइट साइड से सुनने में ज़्यादा अच्छा लगता है या लेफ़्ट हो सकता है। तो ये अपने बारे में पता होना चाहिए और जिससे बातचीत हो रही हो तो वहाँ भी पता होना बहुत ज़रूरी होता है। और अगर नहीं पता चल रहा है तो आप अपने बारे में बता सकते हैं कि मैं यहाँ पे बैठ के या इधर से बात करना चाहता हूँ, तो बोला जा सकता है, इसमें कोई गलत नहीं है। धीरे धीरे बोलिए, आप दूसरों को भी कह सकते हैं। न सुनाई देने पर बार बार क्या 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 शब्द ठीक नहीं। मुस्कुराकर सॉरी कहकर दोबारा पूछ लेना चाहिए, इसमें कोई हर्ज नहीं। सुनना सीखने के रूप में सुनिए कि मुझे कुछ सीखना है, इसलिए सुनना चाहिए। आप जैसे हैं वैसे रहिए, आपको कोई जज नहीं कर रहा। खुद को नेगेटिव फील मत कराइए, पॉजिटिव रहिए, शिकायत मत कीजिए, किसी को तकलीफ मत दीजिए, किसी की गलती मत निकालिए, तारीफ़ कीजिए। विवाद की अवस्था में यानी कि आर्ग्यूमेंट की अवस्था में चुप रहिए, बल्कि बात को संभालिए, जिम्मेदारी लें। कोई भी चीज़ सीखना आसान नहीं है। बच्चा घुटनों से ही सीखता है चलना, फिर वो आज मैराथन दौड़ता है। पहले फेल होते हैं, फिर पता चलता है क्या गलती हुई, बस फिर उस पर काम कीजिए। हर चीज़ मत छोड़िए। फिर होगी मुलाकात एक नए टॉपिक के साथ। रखिए अपना ख्याल। जय हिंद, जय भारत।